यह लो, यह क्या है, तुमने जो computer course के लिए apply किया था उसका admission form, अब इसकी कोई जरुद नहीं, क्या, तुमने अपना इरादब फिर बदल दिया, नहीं दिदी, मैं सोचती हूँ कि फैक्टर में काम करूँ, चीजाची का हाथ बटाऊं, गुड आइडिया, मैं भी तुम्हें यही सला देना चाहती थी, अफर और प्रेम अंकल तुम्हारे लिए इतना बड़ा शेयर छोड़कर गए है, तुम उनकी इकलौती बैटी हो, उसे संभालने की जिम्यदारी तुम पर है, आप ठीक कहती है जीदी, आरे हाँ, मैं तो आपको बताना ही भूल गई, आज एक ब वो तो एक लड़का था, जिसने मुझे बचाया भी और संभाला भी, ओ, बचाया भी और संभाला भी, लगता है कुछ नशा अब भी बाकी है, पहली बार का नशा होता ही ऐसा है, तो इसका मतलब है कि मैं तुम्हारी जिंदिकी का पहला प्यार हूँ, वो तो मुझे नहीं पता, लेकिन इस तरह किसी से मिलने मैं पहली बार आई हूँ, उस दिन जो तुमने मुझे बचाया, फिर संभाला, उस एहसान का कर्ज अब तक वाकी है, मैं तुम्हारे शुक्रियादा करने आई हूँ, इतनी दूर चलके आप मेरा शुक्रियादा करने के लिए आई है, मै लेकिन तुम भी तो बताओ, क्या तुम्हारी जिंदगी का भी यह पहला प्यार है, बिल्कुल, मैं तो कोरा कुवारा हूँ, कपड़े का वो लठा हूँ, जिस पर कंपनी का ठपा नहीं लगा, तुम्हारा भी पहली बार, मेरा भी पहली बार, तो फिर पता कैसे चलेगा क कि पयार होता क्या है, वो उस दिन नशय में तुमने कुछ किया था न, मगर वो तो नशय था, तो प्यार भी नशय ही होता है, तो फिर इस नशय का एषसास कैसे होगा, एहसास मैं बताता हूँ, देखो क्या होता है, बाल जो बखर जाते हैं, आकर लटक जाती है, आईज से मेरे लडंके का बलतकार κα। अगर खर्बुजा। शूरी पर गिर सकता तो चूरी भी घर Łूआ में गिर सकते हैं। तुम मुझे देखो करीब से देखो पास से देखो कि पीए से देखो जो पाइसे पीटाइक सब्दाब भॉजी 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 पचालीजी जो लिए माट गालीगा मुझे अवा लगा नुए टॉरी चोड़ भाई उत्रे यह तुम्हारा कह सगे वाला नहीं इसाम तो है योग खाब खाब चारे को मारत तो बॉला ना तुरी का लफड़ हमें नहीं पढेंगा क्या दिखोन मास्टर तुम ये सब अपना काकष Tabii's Les whole public the कई satellite and ने है स्थेओफ जया खुद्षेट लेध्र पर्यविक्या मेरे लिए बाट थी किसेत मैठ प्रेकि ने काकुद या मेर सब ताइम पर आगे बुट्टे को बचाने के लिए या थोड़के रख दूगा बदम से हात लग कर दूगा तेरा राम जाए ऐसा सबग तखाऊंगा कि जिंदी की जार नहीं बूलेगा तेरी हमत बोल बोल तेरी मत मेरे हातों निखी है जिलर किले इस बूल शूट कर दूब भूब भूब लेगा जाए जिलर साफ यह मेरे चंद काउजाद भिखर गया मैं समय्ट कूंगा इनको लेकर इस बीचार को मेरी का दोरा पड़ता वीमार है कि से शमा कर देजे प्लीज मेरे लिके शचार कर रही है तुम्हारा इंजार कर रही है तुम जाकर उनसे मिल सकते हो तंक्यू सेर सुजादा फिर से कही सुजादा जब तक कहो दो रादर हो कैसी हो तुम पर सच कहना होगा सच सच आजकल सुनता कौन है आपका सच किसी ने सुना लेकिन मैं आप से सची कहूंगी जब तक आप सामने होते हैं मेरे सुखी खुशी की इंतिहा नहीं होती बहुत अच्छी लगती है तुम्हारी यह सब बाते हैं कानों से उतर के यह ऐसे दिल में घर कर लेती हैं जाने कब हटेगी यह लोहे के जाली के सलाखें हमारे बेच में से हटेगी बहुत जल्द एक एक दीन किंती रहती हो सोचती भी रहती हो कल रात मैंने सबने में देखा आपके किताब छप गई इतनी बड़ी छप गई छपी नहीं लेकिन मुकम्मिल हो गई क्या? हम देखो यह है मेरी बर्सों की मेहनत का फ़ल जंगल का कानून इंसाफ के अंदे देवताओं के नाम गैदी नंबर एक सो तेईस का पहगाम मैंने तुमसे वदा किया था पूरा किया अब यही मेरी गीता है यही मेरी रामायन अब मैं अपनी प्रतिक्या पुरी करके दिखाऊंगी यह गीताब छपेगी घर घर गली गली इसका चर्चा होगा इसलिए के सत्य कैद खाने के सलागों के पुछे सही सत्य जिन्दा है सत्य अमर है वो हमेश्या जिन्दा रहेगा मोहिने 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 बस बही रुक जाओ क्या बाद मुझे यहां क्यों बुलाया थो के बास कोई नई चाल्स हुजी है मिस्टर चाल्स बास नहीं मोहिने आज तक मैंने जो कुछ भी किया मुझे उसके लिए किसीने मजबूर किया था किसीने मजबूर किया किसने उसे तुम भी जानती हूँ मैं जानती हूँ हाँ कौन है वो मेरा ये दिल जिसकी हर धरकन तुम्हारा नाम लेती है यकीन नाए तो सुन लो कौन है तो ये है तेरी तहिली जिससे मिले तो चिप-चिप के रोजया हर दिया है ये शराम पती को धोकाते ने वाली देख आज मैं तेरी क्या गुरूरी करता हूँ पाती तेरा सैंटी भोग्चा खराब हों गया हूँ अब लानारी को तंग करता है तंग तो जंग होगी ये जंग शादिशुदा अपने मा की बात कररा, अपनी मा की नहीं इस लवर्णी जा अना मेरी इप्भी तो आप रोक साथ पेरे लेते, मैंने आठ पेरे लिए, एक मेरा एक सापना है, समझा? क्या? यह यह क्या बख रहा है, मुझे माफ कर दो, मैंने तुम से सच छुपाया तो यह सच है? मेरे जिन्दगी के रेकिस्तान में तुम्हारा प्यार थेंडे पानी के जलने की तरह आया मैंने इसमें बह गए मैंने सोचा, अगर तुम्हें सच्चाई मालू पड़ेगी तो मैं तुम्हें हमेशा के लिए खो बैठूंगी इसलिए मैं तुम्हें पता ना सकी यह आदमी पती नहीं राक्षा से राक्षा मुझे आरत नहीं धौभी घाट समझता है यह देखो रोस हंडर से मेरी धुलाई करता है तु अपने आपको जालिम सिंग समझता है क्या अगर तु जालिम सिंग है ना तो मैं भी दारा सिंगू अरे इसके चुंगल से मैं तुमको छोड़ा हूँगा मोईने डॉंट फिकार पहले मैं तुमको इसे तलाग दिलाऊँगा बाद में खुद्शादी करूँगा हाँ चला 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 अरे बचा मेरी यह किताब जिसका उन्वान है जंगल का कानून इसको आपके संस्थाने पुरसकार दिया है और मुझको एक मौका दिया कि जेल की बंद चारदिवारी से बाहर निकलकर खुली फिजा में थोड़ी देर के लिए सांस ले सको यह तकदीर का मजाक नहीं तो और क्या है यह हाथ जिन में हदकड़ियां लगाई गई थी हदकड़ियां जिन में लगाई गई थी आज उनी में न्याई जोती का पुरसकार दिया जाएगा जंगल का कानून एक प्रोटेस्ट है एक मान है समाज से कि वह लूच ले इस देवी की आँखों से ये पट्टी ताकि ये देख सके बचा सके बेगुनाहों को अपने अंधे फैस्ट से और पहचान सके दुष्ट गुनाहगारों के चेरे अभारिद्व मैं आपका और आपकी संस्था का जिसने मुझे परस्कार दिया साथ दिया मुझे ये खुबसूरत मौका इस महान देवी के दर्शन का जिसके नाम मैं अपनी ये किताब समर्पन करता हूं कई बरसों के बाद जेल की सलाखों के बगएर मैं अपनी पतनी सुजाता को देख पा रहा हूं अगर सुजाता नहोती तो यकीनन मैं भी नहोता और अगर मैं नहोता तो यकीनन ये किताब भी नहोती दिन्यवाद दोस्तों इस जलसे के मौजजिस मेमान श्री ब्रमदर जी को उनकी किताब जंगल का पानून के लिए नय जोती का प्रुसकार देंगे श्री इंदर जी जी आई नहींगे आई येंग आईए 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 कुमीने तू और यहां तेरे हथो में ये नाम लोगा नापाक कर दिया तूने नापाक कर दिया इसने नापाक कर दिया इसने नाइजोती कि इस पुरस्कार को चूकत मैं कि आमनम मां खरक दिया तैंजा है ना मुंक सो जो आया थे चूद्धकमीन हो पर विश्वास करने लगे हैं. चीफ केस्ट, Mr. Inder जी से आपकी क्या दुश्मनी है? Mr. Brahmadat, आप लेकिस आप ने ऐसे क्यों किया? बताईए ऐसा क्यूं? आखर कुछ तो बताईए ऐसा क्यों? ऐसा क्यों? आखर क्यों? लो! बताईए लो! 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 कर दो कर दो कर दो कि दो थैंक यू पी तो नहीं प्यूंगा मगर जंदगी में कामियाबे के कभी किसी मुझाई पर पहुंच लेने के बाद जरूर प्यूंगा ओ मैटर अफ प्रिंसिपल उस उलों की बात है सुजाता बैन तपतें के लिए कुछ चाय नाशते का इंतिसाम कर हाँ हाँ चलो बेटी चलो मेरे साथ तो आज कर रोजी रोटी का क्या मश्कला है मिस्टर इंदजीत सर इंशूरेंस का कुछ काम है और वैसे लक्षमी चिट फंड में तीन साल तक मैं एरिया मेनेजर रहा हूं लक्षमी चिट फंड के खिलाफ तो फ्रॉड का मुकदमा चल कर दियो उसने वो खुद तो बच निकला और वो चेर्मेन बेजरा सीधा आदमी था वो अंदर हो गया सब नगन नरायन की कराम आते हैं साब आप तो जानते हैं जानता हूं लेकिन आश्य मामलात को मैं जाइज नहीं समझता आपका क्या ख्याल है जाइज और नाजाइज क कि उचाई वही सबकी मंजिल है उस मंजिल तक पहुचने के लिए लोग लाश्यों पर भी पाउं रब कर उचा जाने की कोशिश करते हैं सर इस इस न्यू काइंड वर्ड इस न्यू वर्ड सर आप आप मेरा मतलब समझ रहे हैं ने साब कि अजय को सब कर दो कि मैं कुछ सादा बोल गया नहीं एक सरसे तो अच्छा ही हुआ यह तो नहीं कह सकता मिस्टर इंदेजीत कि आप से मिलके मुझे बड़ी खुश हुए लेकिन यह बड़ा अच्छा हुआ कि मैं आपके ख्यालाद जान गया आप जा सकते हैं मैं अजय है अजय है का चलिया हो लगका हाँ चाय पीए बिना ही हाँ वो कुछ ऐसा ही हो गया पर हुआ क्या आपने भी उन्हें रोका नहीं दैदी उसे इस अपदे नहीं समझा क्या दिका उस चेस्ट में तुमने जिसका कोई करड़ नहीं करदार नहीं बस बुलंदियों को छूने का एक जुनूर है उसमें, छिछोर आप बेअरब, हर्गेज वो तुम्हारी लाइक नहीं आपको मालम होना चाहिए दैरी, मैंने इंदरजीत को अपने जीवन साथी बनाने का फैसला कर लिया है वो फैसला तुम को बदलना होगा नहीं बदल सकती मैं अपना फैसला, बदलना है तो आप अपने पुराने खयालात बदलिए मैं इंदरजीत से महबबत करती हूँ, वो मुझ से महबबत करता है और दुनिया की कोई ताकत हमें एक दुस्टर से जुदा नहीं कर सकती पापा अपनी जबान को लगाम दो सुनू, बख्वास बंद कर लगी, बख्वास नहीं मैं सच कह रही हूँ मा, पापा, अपनी राय के सिवाए आपके दिल में न किसी के लिए कोई प्यार है न परवा, आप धन्वान होंगे, बहुत बड़ी स्टील फैक्टर के मालिक होंगे, ल सुनू, यार ब्रमदत ये क्या हिमाकत है, जमान बेटी के मुँपर थपड मार दिया तुमने, तुमने उसकी बात है, ये उसकी बात नहीं थी, उसकी उमर का थकाजा था, अगर आउलाद अपनी माबाप से दहकते हुए उंगारे मांगे, तो क्या माबाप उनकी जोली में तुम उसे समझने में घलत ही कर रहे हो, मुझे तो लड़का काफी समझदार और अपनी सुनू के कावे लगा भाई, सुनिये, सुनिये, देखे तो, सुनू ने क्या कर लिया, सारे गोलिया निकल गई सुनू की बाद कर रहा हूँ, नेन की 30-40 गोलिया खा गई है वो, किसी हाल में भी उसे सोने मत दीजिए, मेरे आने तक उसे जगाए रखिए, बरना जान बचाना मुश्कुर हो जाएगा मुझाए ने खेए, सुनू, मैं तुमारा डैडी बोल रहा हूँ, मुझ से भूल हो गई, बेटी, उस से मैं, मैंने तुमें थपादा दिया मेरे दिल में तुह भलाई के सिवा और कुछ नहीं था, मुझे बाफ कर दो, ऐसा कभी नहीं होगा अब ऐसा कभी नहीं होगा सुनू सुनू आंके खोयो आंके खोयो बेटी एक ही बेटी है मेरी इसे कुछ नहीं होना चाहिए सब ठीक हो जाएगा प्रमदत घबराता क्यों सब ठीक हो जाएगा अच्छाही होगा तू फिकर मत कर ठीक है कि बस थोड़ा सब पल्स रेट और बीपी हाई है कि बिटिया को अब्जर्वेशन के लिए राद भर नर्सिंग होम में रखना पड़ेगा ठीक हो जाएगा अरे पर कहे तो रहे हैं सब ठीक हो जाएगा अरे नर्सिंग होम से वापिस आने के बाद बेटी के हाथ पीले करने क नित्राम करते हैं हम हाँ यहां ओ अरे जाथ कि आप तेसे के आव अरे तुम इतना गवरा क्यों नहीं हो मैं कोई भाव सुपारी तुमूही बीभी हूं यहां तुम बश्चोछ हो जब कोई रास्ता भूल जाए खो जाए तो उसके तलाश करनी ही पड़ती है ना तुम्हें रास्ता फूला हुआ हूँ और ना खोया हुआ हूँ तुम जूट बोलते हो तुम दॉलत और लालच के चंगल में खोईवे वह जानवर हो जो अपने घर का रास्ता भूल चुका है क्या बक्ति हो मुझे सब से शादी करके इसी के सिंड़ेश की का कि लिए दूसरे इंसां को सिड़ी बनाता है तो वो इनसान इंसान नहीं रहता जानवर बन जाता है और तुम वहीं जानवर हो अगर मैं चाहूं तो इसी वक्त सचाई बताकर तुम्हारे इस हैवानियत की बहुत बड़ी सदा दिलवा सकती हूँ तुम मेरी भी सुन ले कि गरीब के सच की कीमत जितनी कम है एक अमीर की जूट की कीमत उतनी ही ज्यादा है और आज मैं कामजाब इनसान हूँ और हाँ मैं तुम्हारे जजबात की कीमत जरूर अदा कर सकता हूँ अभी इसी वाक्त मैं कोई पेशावर वॉरत नहीं हूँ मुझे कीमत नहीं हक चाहिए अपना हक अपने बच्चे का हक मुझे वो हक भी मन्जूर है अगर तुम्हें अपने सुहाग और सिंदूर का पटवारा मन्जूर तुम्हारी सौदेबाजी मुझे बिलकुल मन्जूर नहीं चलो तुम्हें सौदेबाजी मन्जूर नहीं ना सही लेकिन मेरी काम्याबी में इस सिदार तो तुम बनी सकती वो कैसे बताता हूँ इससाइन चेक जो जाहो लिख लो लिखोंगी तुम्हारी मौत एक बात और याद रखना एक दिन तुम्हारे बेटे के हातों ही इस चेक को कैश करवाउंगी करता है। आगई मा बापअ कर दे ये तुम्हारा नहीं आएका वो कभी नहीं आएगा रागे क्यों आए गिंग ने जुम्हारा नहीं आएका वो कभी नहीं आएका तो नहीं आएगा, तुम छुट बोल रही हो क्या? क्या कहा? मैं? मैं छुट बोल रही हूँ? हाँ तुम छुट यहाँ, तुम ममेशा जूपलती रहती हो मुझे नहीं मननने अपने सागिया मुझे खुद रहे चाहिए मुझे मेरा पापा जेए क्या क्या जाए क्याम! जो नहीं दुमाती ए stocks तो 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 यशी कम मने की ओ लाए ठीँरों गो बी उसकेए जाए वहाँ जाए यह जाए प्सक्योंर की ते लोर deep की पीजया है की जन्दोर बसकंग जन्दोक की जन्दोर एक रोटी दे दो साफ चल वे रस्तापकर दो दिन से कुछ भी नहीं खाए साफ अबे मने तेरे बाप से कर रहा लिया है क्या काम मर गया हुआ हराम जारे साला तुझे पाइडा करके गाली क्यों तेरे हो साफ अबे गाली नहीं दूल तो क्या तेरा मू चुमो मैंने तो सिर् जो तुझे रोटी देने का ठीका दे रखा मैंने मेरी मा को गाली की अब तुझे गाली की बात करता है अब तुझे गाली नहीं गोली भी दूंगा बहुत भूग लगी थी न तेरे को यह लगा किसी रहे कुछ नहीं देखा चलो शुक्र है तुम्हारी जान बच गई यह गोली तुम्हारे पेट में थी किसने मारी थी यह गोली तुम्हें किसी नहीं डॉक्टर मैं पुछता हूँ क्यों मारी मुझे गोली मैंने तो सिर् फ्रूटी मांगी थी उसने मुझे गोली क्यों मारी सिस्टर तुम बताओ मैंने जब रोटी मांगी तो उसने गोली क्यों मारी शाव पाबा बहुत बाबा आज तो रोटी मांगी थी है अगर उसने गोली क्यों मारी क्यों मारी तो यह थ्यां यह अब आज के दुनिया हे रोटी मांगो तो बश्री मिलती है मैं भी लोगों के पेट में गोली मारूंगा और अब जो तज्वीज में पेश करने जा रहा हूँ मुझे यकीन है उससे हमारे कंपनी की वर्किंग में और आने वाले साल के मुनाफ़े में मजीद इधाफा होगा जेंडलमेन मैं जेनरल मैनेजर के लिए प्रॉबोस करता हूँ एक होनहार नौजवान का नाम और वो नाम है मिस्टर इंदरजीत सबरवाल आइधिंग डिजर्व अभी हैं और साहिवान इसके साथ ही हमारी आज के मीटिंग खत्म होती है थैंक यू थैंक यू वर्यमाइधि डैडी मुझा शिर्वाद दीजे और शिर्वाद देने से पहले मैं तुम्हें एक मश्वदा देना चाहता हूं इंदरजीत मैं जानता हूं कि आजकल के नाज़वानों को बहुत जल्दी है डौलत हासिल करने की नाम कमाने की तुम भी उनी मैंसे हो ये को बुरी बात नहीं है लेकर मेरा मुश्वदा है कि अपनी इस तेजी के सफर में हर गदम पर इंसानियत की जो अच्छी गद्रे है ये मांदार सच्छाई खुलूस इन तमाम कद्रों को कायम रखो क्योंकि इनका खोन करके अगर इनसान कोई दौलत या अपनाम कमाता है तो वो निकनामी नहीं है वो उसके माथे पर पाप का कलंक बनकर रह जाता है डैड़े मैं आपके नेक विचारों और उचे अधर्शन को अपना ध नहीं वारिस बनकर दिखाऊंगा बाई वरंदत मैं तो भूली गया था ये रहे तुम्हारे हवाई जाहस के दो टिकट तुम्हारा और भावी का कहा के हैं कश्मीर की है अब हम कुछ दिनों के लिए च्छुटिया मना सकते हैं भावी की विखाइश है के कश्मीर की सेर की तो आपके लिए ये होटेल का कमरा बुक कर रहा है और ये दो टिकेट और वो मौहनी के इमतहां दो दिन के बाद खत्म हो जाएंगे हम लोग भी आपको जॉइन कर लेंगे बस कौन आप शायद इंसानों से ज्यादा आप परचाईयों से ड़ते हैं दूश्रों की परचाईयां छोड़िये बड़ा मूँ छोटी बात मैं तो खुद की परचाईय से भी ड़ता हूं शरकार आपके दिल में कोई चोर है जी हां मेरे जीयम बनने पर सबने तालियां बजाई मगर आपने नहीं वो क्या है कि मेरा इसी लिए तो कहता हूं कि आपके दिल में जरूर कोई चोर है और मैंने ये भी सुना है कि बेमानी हेरा फेरी अगर इस फैक्टरी में कोई कर सकता है तो वो सिर्फ आपका आप क्या कह रहें शरकार घबराये नहीं मुझे ऐसे ही लोग पसंदें लेकिन शरकार आप तो मालिक के दामाद हैं मैं किसी का दामाद नहीं किसी का पथी नहीं किसी का बेटा नहीं दूर किसी का बात नहीं मेरा इस दुनिया से सिर्फ एक ही रिष्था है और वो है काम्याबी का रिष्था सकसेस and any cost फिर तो आपके शातना हें शाफी हुई है शरकार वो केसे शारे अधीकार तो ब्रमदत शाब और प्रेमचन शाब के हाथ में रहेंगे आपको तो शिरफ एक रबर स्टैंप के तोर पे इस्तमाल किया जाएगा क्या कह रहें आप शरकार बाद कड़वी शही लेकिन शोले आने सच है जियम अगर रबर स्टैंप बन सकता है तो रबर स्टैंप जियम कैसे बन सकता है डिवाइड एंड रूल पॉलिशी ओ आई कन सी ओ पॉइंट शरकार आप मेरी पोकेट गरम करते रहें मेरे दिमाग की मशीन तेज चलती रहेगी तो इसका मतलब है आपको शत्रंज खेलनी आप बहुत अची तरह शरकार तो आप मोहरे चलना कब से शुरू करेंगे जब आप कहेंगे शरकार वाइनॉट राइट नाव अगर आपका यह हुक्म है तो फिर देखिए मेरी पहली चाहर मेरी गिरिफ्तारी का वार्न तो वाट आपकी स्टील फेक्टरी के नाम जो लाइसेंस इस्यू हुए है उन्हें ब्लैक मार्केट में दो करोड रुपा हम बेचा गया है यह क्या पग्वास है मैंने कोई लाइ कि कश्मीर पहुचना है तुम फिकर ना करो बेटे मैं बहुत जल्द वापस आउंगा मा दो बेबी का खायाल रखना जी अच्छा और हाँ श्री नगर अबराय फोन करके दच साथ से मोहीनी की बात करवा देना डाडी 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 मत जाए डाडी पापा भी आजाए डा क्यों डाडी कहा है बैटी अंकल डाडी को पुलिस पकड़का ले गए जेसे लिए जाडी क्यों किसलिये दो गरते पहले पोलेशा आई थी डाडी ऑजी जाडी पे घर पर नहीं थे पिर मैंने आपको फॉन किया मगर आप भी ने मिला हा बिटे वह हम लोग एरपोर्ट हम लोग अभी निखलते हो यहां से यह लिजे जिशोलाट सेर थैंक्यू भाई माफी जाता हूं प्रेमचंद जमानत की रखम बहुत बड़ी थी परना कसम परवर्दिगार के एक दिन भी हवालात में बनना रहने देता दरसल फकान गिर्वी रखने के कागजात बनाने में वक्त लग गया भाई मुश्ताख जो एसान तुमने मुझ पर किया है मैं जिन्दगी पर नहीं बोलूँगा तीन दिन लगे तुम्हें श्रीनगर से यहां पहुंचने तक फासला तुसे वेक दिन का था हवाई जहाज और ट्रेने कोई मेरी मर्शी से तो चलती नहीं है भले आदमी जब मैं एरपोर्ट पहुंचा तो जहाज जा चुका था अम उसी रात मैंने टेक्सीन के जम्रू गया जम्रू से दिलीया डिली से बंबट पहुंचा यहाँ इतनी चोटी ची बात की लिए क्या तुम्हेरा विशुत भूल कुल तो पाल विश्वास मुझे छुपा कर से लाएसंष कोटे का माल तुम ने मुलाक मार्गेट में विक वा दिया और हद्वडिया उन्हогा नि घूआ हो अगर मैं तुम्हारे रास्टे का ता तनो उससे कहते थे कंग मैं तेन राते पुलीस लॉक अप में मैंने काटी है ब्रमदत और यह तफ़ा तुम ने मुझे दिया है मैं इसे जिन्दगी पर नहीं भूलूगा ब्रमदत स्टेम चांड कर दो आख नाख तुम तुम्हें करना कर नमक हाकर सक्टरी के साथ खरामी किया वाय तुझे दिन्दा नहीं छोड़ूंगा बंदत अ इस सब हो क्या रहा है क्या हो रहा है ये सब सर यही है वो अप्रादी जिसने गत्तारी किये इसी ने गोडाउन की चाविया चुराई और फैक्टरी का माल ब्लैक मार्केट में बेच दिया वहें इससे जंदा नहीं छोड़गा अब मुझे बचा लीजे साहा चुराट मुझे बचा लीजे साहा मेरे से गलती हो जोगा अपनी बेगुनाही का स्भूत देने की मुझे कोई जरूरत नहीं है अब मेरे एक बात ध्यान से चुन अब मुझे हलकेशे एक घुशा मार दे अब मेरे जाने के बाद ठीक पंद्रा मिनिट के बाद जैसे मैंने शम्जाया वैसे टेलिफून कर दे रहा है पिछले पच्चीस बस से हमारी कंपनी में कोई वाक्या ऐसा नहीं हुआ इंदर जीर मार्केट में वी एड़े क्लीन रेकॉर्ड हमारी इज़त थी हमारी साख थी वी हैड़े रेपिटेशन फिर ये बद्दुमा दाख हमारे दामन पर लगा कैसे मैं कुछ पूछ रहा हूँ तुम से सर आप तो जानते हैं जब से मैं जीम बन कर आया हूँ कितने लोग मेरे खिलाफ है क्योंके मैं आपका दामाद हूँ इसमें रिष्टे नादे का कोई सवाल पैदा नहीं होता यो वारे जर्नल मैनेजर अधे कंपने और इस हैसियत से इस वाकिक के जिम्मेदारी तुम पर आयद होती है मैं मानता हूं सर लेकिन जगन आपका पुराना वर्कर है उसने इकरार किया कि गोदान की चाबिया उसने आप समझते हैं इस साजिश में मैं भी शामिल हूं तो फिर मैं इस प्रोदीशन के लाइक नहीं हूं मुझे नौकरी से निकाल देजिए पुलिस के हवाले कर देजिए अगर मेरी इमानदारी और वफादारी का यहीं नाम है तो मुझे मनसूर है यह सजा हलो मैं चगन बोल रहा हूं चगन सर्व मेरी बात खामोशी से सुनी यह सब जो आपके सामने हो रहा है यह प्रम्तत और उसके तामाद का मिला जूला ड्रामा है मिली भगत है आपके खिलाव मुझे पुलिस टेशन नहीं ले जाया गया बलकि कुछ रुपए देकर मुझे शेहर से भार बीज दिया गया आप नेक आत्मी है मैंने आपका नवखाय स्लीफोन किया अब रखता हूँ कि अजब होगा शरकार गजब हो गया हाँ चखन के पास तो पिस्ट्रोल लिख ली बड़ा मूँ छोटी बाज शरकार उसने अपनी लंबी शिनली मेरी जोटी जी कानपटी पे रख दी और जो मैंने हंजब किया तो अच्छा मूँ पे रख दिये और बबागे शरकार ही स् तुम गाड़ी में अकेले थे बंद करो ये नाटक ब्रमदत बहुत हो गया हाँ नाटक टेलीफोन पर छगन ने तुम दोनों की मिली भगत का कच्छा चिट्था खोड़कर रख दिया है इस चगन का टेलीफोन था उसने मुझे सब कुछ बता दिया है चगन को भी तुमार तुम क्यों खड़े हो बोलते कि उन्हें क्या तुम्हारी और मेरी साज़िए इस शिक्त के लिए उससे क्या पूछते हो ब्रमदत मुझे से पूछो दालत के हवस के लिए तुम दोनों के नाटक का आखरी सी नहीं है तुम्हें तो बहुत खुश होना चाहिए ब्रमदत कि दोस्ती का गला और उसी दोस्ती के साथ आज से तुम्हारी और मेरी पार्टनर्शिप भी खत्म खत्म आज के बाद मैं तुम्हारी शकल भी देखना नहीं चाहता हूं प्रमदत फ्रेम चंद पीस खुशा थूख दे यार खुशा थूख दे भूल गया हम दोनों बच्पन के दोस्त हैं मुझे अपनी सुजाद्र की खसम है मैं उसकी खसम खाके कहता हूं मैं निर्दोस हूँ यह किसी कमीने की गहरी साजश है जो एक दिन खुलके रहेगी लेकिन इतनी सी बात के लिए यार जिंदगी भर की दोस्ती का बंधन मत तोला प्लीस प्रेम प्लीस प्रे अंकल तीनों दोस्तों का परिवार इस तरह तूटकर क्यों बिखर गया किसका कुसूर है यह कुसूर कि कुसूर किसमत का बेटी नजर लग गई जमाने की जिन्दगी कितनी कम है महबत के लिए फिर नफरत के लिए वक्त कहां से मिल जाता है यह बात लोगों की समझ में क्य तो नहीं आती मगर मैं तो अंकल आपसे भीक मांगने आई थी भीक तू मेरी बीटी की तरह है सलीमा से शादी हो गई होती तो तुम्हारे बराबर की बेटी होती मेरी और सुन बाप बेटी को भीक नहीं देते तोफे में अपनी जान देते हैं बता पता क्या चाहिए और आप तीनों की दोस्ती बस यहीं भीक मांगने आई हो आपसे मेकार कितनी कोशिश है कि मगर दोनों बजद कमभक्तों को एक जगाए खथा करना भी नामुम्किन है नहीं अंकल मुम्किन है वो कैसे कभी कभी जूट की धार सच की तलवार से भी ज्यादा तेज हो सकती है जूट कौन सा जूट बुरा न मानिग अंकल भगवान ना करे अगर आपको कुछ हो जाए तो क्या फिर भी वो दोनों दोस्त अपने तीसरे दोस्त के लिए एक अठा नहीं होंग छायड़ होगे मगर उससे क्या होगा अंकल का तेवे कि अगर नों गुन कर निकलते हैं फिर वो दोनों तो दो दोस्त हैं अगर दोनों को एक कमरे में बंद कर दिया जा है तो कब तक दोस्ते एक साथ मेरे सामने माजूद हो चाहे वो मेरी लाश परी क्यों ना हो कि है कि क्या बख रहे हो तुम मुश्ताखली को गोली लग गए जी हाँ एक कैदी फरार हो रहा था जेलर साब ने उसका पीचा किया उसमें फायरिम हो यह कहा की मेरे चंद सां سے बागी है जी हां मेरे चंद सांसे बाकी हैं अब मुझा छापश बागी है मैं अभी आता हूं प्लीज बश्टाक करा है अंदर हाल में अंदर जी है रान होने की जरूरत नहीं है मैं भी यहां मौजूद हूं अरे मैंने शुरूब के बाहर कोई हाथसा हुआ और तुम बरी तरह घायल हो गया धायल वायल नहीं हुआ सर फिरे दोस्तों ने छूरियां चलाई है दिल पर सर फिरे दोस्तों ने मरा नहीं हूं देख रहे हो लेकिन बचने की उम्मीदी बिल्कुल कम है अरे वो सलीमा तो चली कि दामन जटक कर लेकिन अगर तुम लोग भी चले गए तो मेरे नासों को कौन पहुंचेगा कमबक तो जवाब दो रंजिश तुम दोनों की और सली जान मेरे निकी चली जा रही है रातों की नीन हराम हो गई है एक नावाला भी मूं में गया हो तो नाउसो बिल्ला समझो समझो सुवर का गोश्ट खाया हो अकेला हो एकदम अकेला और एक बादो ध्या तुम्हारा नाम तो प्रेमचन नहीं गिर्णा प्रसाद या नफरत सिंग होना चाहिए था अभी सारा माश के आठे की तरह अकड़कर बैठा हुआ है अरे देखो तो और तुम शेरिमान ब्रह्मदत जी तुम्हारी दौलत की लालच ने तुम्हारे जिगरी दोस्त का दिल फिर नहीं खुलेगा सौल साल तक नहीं खुलेगा जब तब तुम दोरों दुबार अपनी दोस्ती का हैलान ना कर दो अच्छा पंड़न जी मैं जा रहा हूं खुदा आफिज आए खुदा बंदे करीम तेरी रहमत और कर्म की कोई इंतिया नहीं अपनी शाने करीमी से मेरे दोस्तों के दिलों की रंजिश को दूर कर इनकी टूटी हुई दोस्ती को फिर से जोड़ दे मेरे अल्ला प्रेम जंद तुम और मुश्ताफ दोनों ये समझते हो कि दौलत के लालश ने मुझे दोस्ती में घद्दारी करने पर मजबूर किया तुम लोगों का ये ख्याल एक नश्तर की तरह मेरे सीने में पैवस्त है और ये फांस जो मेरे अंदर है मैं इस फांस को निकाल देना हूं इसके लिए ये मेरी एक छोटी सी फेंट है ये क्या है प्रेम चंद मेरी बेटी तो ब्याही गई है लेकिन तुम्हारी बेटी मोहनी उसको भी मैंने अपनी ही उलाद की तरह समझा खोल के देखो कि तो इन काख़ों पर तुम्हें मेरे दस्खत मज़राएंगी वो दस से कही ज्यादा किकलो इन काख़ों मैंने हमेशा इस बात पर यकीन रखा है प्रेम के इनसान की असली दौलत उसका सर्मया उसकी मिरास उसके दोस्त होती है यह वो चार कांदी होते हैं जिन पर कि वो अपना आखरी सफर तय करता है तुम से मेरी एक ही माग है कि जब मेरा वक्त आए और मैं यहाँ से जाओं तो दोस्ती के उस कांदे से तुम मुझे महरूम नहीं रखोगे बस और मुझे कुछ नहीं जाए है रम्दत बहले तुम पे शक किया दोस्त पुझे माफ कर दो सच कहा तुम नहीं एक इनसान के पास उसकी असली दौलत एक दोस्त की दोस्ती और प्यार के सिवाए कुछ नहीं हाँ दोस्त गले मिलक और उस दोस्ती का एलाम कर दें किसका बाहर मुझताग में सवरी से दजार कर रहा है है तो वाम हम उम क्योंब्हे और यह अईelsh है वियुक्त इसलेइद करिंधर करिंदंधिफिल हो इस दुन्य क्या किया गुली करिंछ से तुम से दोस्ति मगैखे थी उसकी थूम में किसी व्position मण सब्सक्राइब is the word तूम लाएँ मेरा थे अपने धोस पर गोली चलाई है तुमने अपने नीग और चलाई है नियोथ रहिए बेन तो हमैरी मेर के अपने ध्री शक शबय का फूर सबस्क तूर सुने हम दूनों बढ़ tenho आगे एक दूसरे से गले मिलने के लिए जो चलाओंगा मैं गुलिस्मर घुट बोलता है लेकिन कानून आखरी फैसला खुद करता है और मैं ले जाओंगा तुझे कानून के पास ताकि तुम्हे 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 जुम की सजा मिल सके ये आदालत मुझरिम ब्रमदत को मकतूल प्रेमचन के खुन के लजाम में जिर दफा तीन सो दो ताजिरात हिन के तहत बारा साल कैद वा मशक्कत की सजा देती है याद रखना तुम्हे एक कैदी हो और मैं जेलर आज से सिर्फ यही एक रिष्टा होगा तुम्हारे हमारे धर्मयान कोई रियायत कोई नर्मी नहीं बढ़ती जाएगी बंद कर तो दर्वाजा है यह सर कि दुखी हों देओ शाह जी जेल की जिन्दगी कभी कभी सेद के लिए बड़ी अच्छी हों दिया अजी मैं तो कहता हूं सबको एक बार जेल आना चाहिए बड़े बड़े नेता अभी नेता एक नेता तो यहां आते ही है कौन सी बड़ी बात है सब चलता है और आपको तो फिकर करने के जरूती निशाजी मुगेरी लाल आपके सेवा में हाज रहे आठों पहर यहां के सब जेलवासी सड़ मा में चाजे लग दें और उनकी सेवा करना मेरा धर्म है जूटे दा मूं काला एह देखो जी कोई माजे दा पत्त बीरी चार मिनार पनामा तूथपेस्ट तूथब्रश लाइफ बॉय सिंठाल देशी ठर्रा रम सब कुछ मिलता है चलती फिरती दुकान में टाश दे पत्ते फाइफ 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 यहां ओ शाजी मैं ही बखबख किये जा रहा हूं तुस्सी भी कुछ बोलो गूंगे हो वाई कुछ चाहिए कि नहीं चाहिए नहीं तुम्हें दुकान बंद करूं चलूं दूसरे हाग के पास काखस मिलेगा काखस है और एक कलम शाजी नहीं पाटशाला है न सरकारी दफ्तर फिर भी तुस ही कहन देओ तो कलम और काखस लेके आता हूं नहीं यह मुच्छी है न मुच्छी इसको उस तरह से मुणवादूगा ओए दुकान दी बदनामी दा सवाल है न सर लाया लाया पहली बार किसी ने काख़त मांगा यह देखी माजी कोट का ओडर अपनी स्टील फैक्टरी उससे कॉनेक्टेट सारी प्रॉपर्टी यह मकान बगा प्रॉपरी की चाहदा है और यह निलाम हो जाएगा मगर इस बात का जिकर उन्होंने यह प्रेम भया ने तो कभी नहीं किया था वो इजदार लोग थे न माजी और इजदार लोग अपने फटे पुराने कपड़े पलंग के नीचे छुपा कर रखते हैं और हमाजी मेरी औ पानी पीकर मैं अपनी आत्मा को कर्स के बुच्टले नहीं दबाऊंगी ओ माजी यह सब पुरानी बाते हैं इसमें सिर्फ दुख ही दुख है तो तुम नहीं जमारी के लोगों ने कौन सा सुब दिया है मगर आप अकेली जाएंगी कहां मैं अकेली कहा हूँ जब तक उनके प्यार का सहरा मेरे साथ है मुझे किसी और सहरे की जरूरत नहीं तुम जाओ बेटे मैं अपना इंतिजाम खुद कर लोंगी लेकिन लेकिन माजी मैंने कहा ना जाओ तुम अकेले आये ममी को साथ नहीं लाये बोलो ना इंदर तुम्हारी ममी भारत की एक बड़ी अधर्शनारी है बेटी का कन्यादान करने के बाद उसके घर का पानी पीना भी उन्हें मन्सूर नहीं मगर इंदर इन हालात में वो जाएंगी कहां सब की तकदीर अपने अप करते रहे आज अचानक तक्दीर में कैसे यकीन करने लगे या फिर अपने जूटे असुनों को अपनी जरूरत के मताविक मोड़ लेते हो क्या बगवास करती हो बगवास मैं नहीं बगवास तुम कर रहे हो मैं तुम्हारी चालों को अच्छी तरह समझ रही हूं इंदर का पहिनी के सरफरस बनकर उसके हिस्से पर कब्दा कर लिया है और मेरे डैडी को जेल भिजवा कर उनकी प्राट्री पर भी कब्दा किया और अब मेरी मा को दर बदर की छोकरे खाने के लिए छोड़ दिया मर्द अगर हर तरह के गुना करने की हिमत कर सकता है तो और भी उन गुनाहों से पर्दा हटाने की हिमत कर सकती है गुनाह हाँ, मुझे यकीन हो गया है, जिस जुर्म की सदा मेरे डैरी जेल में काट रहे हैं, उस जुर्म के गुनेगा तुम हो Shut up, वर्ना वर्ना क्या, क्या कर लोगे, मेरा खुन करवा दोगे, उसी तरह जिसरा अप्रेम अंकल का खुन करवा दिया है जिस दफा तो सिर्फ दर्वाजा बंद कर रहा हूं, फिर हिम्मत की तो तो तेरी जबान भी बंद कर दूगा, समझ लेए आपकी बात मान ली हो दिजानी, मैं आपकी कुसुरवार हूं मेरी मज़े से एक अरा बरा घर बरबाद होके, मुझे माफ कर दीजे, आदे मुझे माफ कर दीजे आपने ब्रंदर शाप जी के दश्कत कियोए कोरे कागज का कितना परफेक्ट इत्समाल किया बड़ा मुझोड़ी बात, एक जटके के अंदर शब कुछ अंदर कर गे शरकार वही कागज काम आया, इसी लिए तो कहता हूं कि आज की दुनिया को जीतने के लिए इंसान के सिर्फ दो हाथ काफी नहीं, बलके मकड़े की तरह बहुत से हाथ होने चाहिए तभी वो, का मैं अभी हाश्र कर सकता है, इसी लिए मेरी कंपनी का मोनोग्राम है, मकड़ा, यानि स्पाइडर एंड कंपनी वो देखे शरकार, आपकी कंपनी का मोनोग्राम, स्पाइडर एंड कंपनी, यानि के मकड़ा कंपनी वो, का मकड़ा एंड कंपनी वो, का मकड़ा एंड कंपनी इंदी मरना है क्या आप आपको पत्थर से ठोकर लग गई नहीं बिले ठोकर पत्थर की नहीं किस्मत की लगी है उठिये मेले साथ चलिये आये बैठिये ये लिजी बेटी और कॉन कॉन रहता है तुमारे साथ मैं अकेली ही रहती हूं जी मैं सुहागन होकर भी विद्वा हूं और बेटे वाली होकर भी पांच हूं ये क्या कह रही हो बेटी हां माजी एक दरिंदे ने प्यार कनाटक करके मुझसे शादी की मुझे मां बनाया लेकिन मेरे मां के सिंदूर को उसने एक दौलत मन लड़की के हाथों बेश डाला और उ कुसी दरिंदे का गंदा खून एक खतरनाक मुझरिम बन गया मैं दोनों से रफरत करती हूं बेटी मेरी भी कहानी तुमसे आलग नहीं मुझे मेरे परिवार को बरबाद करने वाला कोई गैर नहीं अपना ही था मां जी वक्त के भवर में फसेवे इंसान एक दूसरे का सहर बन सकते हैं एक टूटी हुई दिवार किसी को क्या सहरा देगी दुखों की धूप अगर तेज हो तो एक टूटी वी दिवार का सहरा भी काफी होता है मगर तेरा बेटा है कहां और कहां अब रात की अंधी कलियों में कहीं भटक रहा होगा चलनल जर्णमपज हर जला काल जाक भुटकर पर पेस्ट म के PA Francis राटा, वी जाना टो कहें किया तो पर से चेन चोटा गड़ा लूँगा कि अब करें कुछ नहीं कुछ नहीं कि नौकरी के लिए शहर जा रहा हूं माने रास्ते के लिए दो रोटियां दी थी कहा था भूक लेगे तो खाले न बहुत खुश किसमत है यार एक तो रोटियां उपर से मा के हाथों के बनाए गोल क्या किमत लेगा इन रोटियों के रोटियां बेजी नहीं जाती बांटी जाती हैं एक तुम रख लो एक मैं रख लेता हूं फूक लेगे तो खाले ना है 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 मूड़ खरब हो गया है मूड़ खरब हो गया है सब कम लोटा देर रहे दिल खटा हो गया चोड़ देर रहे तर तो दोस्तों आज ये चाय हम लोग शराब की तरा पिएंगे ये चाइनी वेट सिहनी लाईने जियू« आहा एक शेयर बखू। बखू। काईटके नमें पर कुछ भी बिला दिया होता अरह शराब कम थी, तो सोडा मिला दिया होता अच्छा हर्च केला हर्च केला हर्च केला हर्च केला ह consciousness रात भर शराब पी रात भर शराब पी रात कट गई और सुबा को जब हिसाब किया तो कि उसमें बहुत पी रखी है क्या नहीं जी चाय पिया आपके लिए भी चाय लाओं नहीं आपकी होटल की चाय में अगर इतना नशा है तो चाय नहीं आइसक्रीम लाओ कि अब यह चावनी के चूँ हराम दादे तुने अपन के उस्ताद कुबा के खिलाफ कोड में गवाई दी थी ना अब अपन तुझे ओपर वाले की कोड में भेज़ देते हैं चाल कि मुझे जाने दो नहीं तो मैं इसे माट डालूगा तू क्या समझता है रे लड़की की वज़े से तुझे छोड़ देंगे तू भी जाएगा लड़की भी जाएगा अब्बे क्या रे फिर और शृड़की बिलेवीज़ के रिटा में व्हड़ शृण डाल भा रखरां खेंगे ओड़की व्हजय। कोई कबुता हुए, कोई चील हुए, या कोई हवाय जा जूजा मुचको लादोगे, अब आ तो हम देंगे. उपर से छेइन, समझे के नहीं समझे, नहीं, सबको उपर से छेइन चुडा दूगा. को बादोछेś बादोगे, बादोगे. झादोगे, वजसे पर घ И ऐ वजब होगेजे! Đ पादोगे! पर एते जदाź! क्यवे प से लुर वुश़ी, बादोगे? प्रेंक करते आने! का लुष्या? अजरी रहां безопас हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है आम वाला याद रखना को तेरे को चोड़े गाने अबैर हट एलर की भाव निकाई चल अभी तरेको निडिर को डेंजर निचल अमआट मुहीनी एवरिफिंग स्क्लिर now आ हाल क्लिर्वार कम आल के मुख्या अरे क्या यार तेरी सहलीय के चुईया है चुवे के मापी गंदक गुशके भटी है प्रेंट lot और जिन को पा नी समझ के पी लिए इसे लिए तो टेबल के लिए बैत का तुम को एक बात बोलू, तुम कहो तो मैं इसको खीच के बाहर निकालने में तुम मैं उस्ताद आदमी हो, आजा ये तो काटी है यार पीजे, ये हमारी इसुन का सवाल है, आम प्रोल्स यार मिमन बें खीच इसको बाहर, खीच जोर लगाके जोर लगाके जोर लगाके किना घड़की रहे तुम चार जुमी रहे जा, साथ महीनी, महीनी फ्लीस, help up महीनी, लुट जा आर वारेखे का पहोरी right now कर खुट कर म 전에 म लोगार पाभ आरा मे sheepً कर फटो बोह रूड कर Ici नी दोडे मालइन लोगा़ावावा एुsch अबने कर रहेखे एलने करना योगावाव इलना ये अंगूर! ये अंगूर नहीं, मगर ये सवर उपनी लंगूर है हाई ये का गाब हो गई दे? पता नहीं याहू वे याहू ओओ संटी फोक्चा खराब हो गई या क्या अरे गिरपड जाएंगी हड़ी पसली तूट जाएंगी फिगर खराब हो जाएगा जवानी बरबाद हो जाएंगी नीचे आ चल मुहिनी तु मुझसे प्यार करती है ना नहीं मैं तो इससे प्यार करती हूँ अरे यह पहली जोकरी है जो पसंद भी आई और पटी पटा ही मिल गई है क्या हाँ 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 है एल्प कर रहे लाओ यार एल्प मंग्दी की नहीं चला अभी दूसको बात हो मैं पीछे जाकर पकड़ता हूँ क्या मुहिने तूअ अच्छी नर्की है ना नए मैं गञी लर्की हूँ सो जुस रास्कर अच्छो सुने मुझे इतने बड़ते पलका धाँ मैं भी तुझे पत्कूंगी यह मेरा एरिया तेरा खाला नहीं है नहीं चोड़ूगी सब्सक्राइब काहिका तेरा मुथो बास मारता है यार अच्छा करेगा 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 मैं से शारी करेगा कि अच्छाइब नक्ता परगेगा मैं से अच्छार आच्छा करेगा इसाथ गाए लिए अच्छा ओगाए यार चिल्ला तकाहिका फिरा डालता माय तो चिडिया ओड़ गई शरकार फुर्षे हाटों से निकल गई तो उसके नाम का हिश्चा भी आपके हाटों से निकल जाएगा फिर आप कुत्ते बन जाएंगे मेरा मतला भाद धोबी के कुत्ते ना घर के न घाट के मैं ऐसा नहीं हुने दूगा मगर आप उसे रोक भी कैस हाँ मैं उसे शादेनं की आप मुझा से शादि करें कोई आप नहीं तरहां है तुम तो जानती हो मेरी वीपी सोनू आप हमेश्छं बीमार मेरे लिए बिलकुल बेकार हूं डीदी नहीं, तुम बीमार हो, ंज दीदी की जो भी हालत है उसके जिमेदार तुम हो तुम्हारे जुलमों की वज़े से आज वो बीमार हो गई है कुम जैसे नीच ओर जलील, वह ज़िता तो गॉली मार देनी चाहिए तू मुझे गॉली मारेगे? मुझे विजय से शादी करने से कोई नहीं रोग सकता, तुम भी नहीं मैं तुझे शादी के कापिल छोड़ू गए नहीं ना, छोड़ दो मुझे बचाओ, बचाओ दी नहीं जिन पुझे शादी खार खोड़ कर जा रही हो कि धर कर मुझे नहीं तुझे जाना होगा यहां तेरा नहीं मेरे डैडी का दिया हुआ है जाना तुझे पड़ेगा डैडी ने तुझे फुट्पात से उठा कर इस गोथी में बिठाया तुप कीचर था किचन ही रहा अब मैं पुलिस्टेशन जा रही हूँ सो जित खोनी और पापी के गुणाहों का पद्दा पाश करने के लिए हाएएएए इसान कुरिद आप जाओ एक शेयर उसित क्या आप कर दिया इजार महबत हमने भी टेली फोन पे है कर दिया इजह रहे महबद हमने भी टेली फोन पर बात तो लाख हो ती राठ आने में हो गई वाँ मारो पोपली सेंटी भूग्चा कर आप हो गया विजय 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 वे तू रोक रही है अरे बोल तो सही बात क्या है जो रख्शक था भई भख्शक हो गया है हम मैं कहां जाओं कहां जाओं देख मेरी खुपड़ी सनक रही है मुझे सावसा बता बात क्या है मेरा जीजा जो मेरे बाप समाल है अज वही मेरी जिंदकी मेरे इजद के साथ खेलना चाहता था अगर मेरे दीदी ना होती तो आज मैं तुम्हें मुझे दिखाने के काविल ने रहती है मेरे जाड़ी का हिस्सा जिसकी वारस मैं हूं आज मुझे सबर्दसी शादी करके वो मेरा ही नहीं उस इससे कभी मालिक बना चाहता है अब उससे क्या फाइदा वो घर तो मैं हमेशा क के लिए छोड़ चुकी हूं अब मैं तुम्हारे साथ एक घर बनाओंगी एक नए जिन्दकी की शुरुवात करूंगी मैं हां विजय चलो हम इसी वक शादी कर लेते हैं मगर ऐसे बगर समझे बगर जाने में कुछ जाना नहीं चाहती कुछ समझना नहीं चाहती अभी वक कि शादी का जोड़ा बाद में पहले कफन का जोड़ा पहन ले कि तेरे लिए कफन लाया हूं यह देख बिलकुल नया और कोरा कपड़ा ताके तेरी आखरी खुआई शधूरी न रह जाए और यह है मेरी फोज जो तेरे क्रिया करम का पूरा सामान लेकर आई है तुझ जैसे फटीचे टपूरी के लिए चंदन की लकड़ी और खी की ज़रूरत नहीं इसलिए बबूल की लकड़ी और घास लेट लाया हूं तुझे उपर पहुचाने के लिए इतना समान काफी है एक रोठी दे दो साथ चल्वे दसता पकर दो दिन से कुछ भी नहीं खाए साथ जो ले जो ले जो ले हॉट चल्व प्रुब जो देज देजर दो अभी है हुआ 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 हु कि तुने मेरे पेट में गोली मार कर मुझे जो गाव दिया था कि आज उसका हिसाब चुकाने का वक्त अगया है साला कि तेरे को उपर से चेंज छोटा करड़ा लूंगा मुझे टपोरी बना तुने हाँ हरे हरे एक रोटी तो महांगा था मैंने तुस्से हाँ चुझी लाची ओभा कि लाचे लाचे, कि लाचे? मने लाचे, कि लाचे लाचे बनाले कमार, के समऩु लाचे मैंने आज के बाद कुबा की हुकूमत इस शेहर से खतम अब तुम्हारे सामने दोई रास्ते यह तो शेहर छोड़ दो यह दुनिया नाई एक रास्ता और भी है तुम लोग मेरी गैंग में शामिल हो सकते हो बोलो मन्जूर है हुआ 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 है हुआ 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 है जब तक जंगल के कानून के हरपन्य की आवाज चारों तरफ नहीं फैलेगी हम चैन्स नहीं बैठेंगे हम आपकी रहाई के लिए आखरी दम तक लड़ेंगे जिहां कोशिश करेंगे हुआ है अज तक तो अलादे अपने माबाप को भूलती आई है शायद शायद तुप पहली माह है जो अपने बेटे को बचाने से इंकार कर रही है मेरा बेटा मर चुका है काश में पैदा होते ही मर गया होता तो भूक और गरीबी से लड़ते लड़ते आज डॉन ना बन गया होता कैर छोड़ो मा आज बद्दुआओं का नहीं आशिरवात का दिन है बहुत बड़ी खुश्कबरी है मा मैं डाउन मन गया हूँ इस चैर का सबसे बना डाउन इसे बुरी खबर और क्या हो सकती है काश मैं कुली यह मजदूर की माह होती तो मुझे अपने हप पर कर्व होता दुनिया में सिर्फ 10 टक का पाइदाश ही मजदूर होते मां भा की तो बिचारे जो मजबूर होते वही मजदूर होते हैं क मैंनाम का नहीं मां का बेटा बन गया हूँ आज बड़े बड़े लोग मेरे साथ बेटकर जाए पी थे चलनमा मा मैं तुझे लेने आया या मेरे डॉलत का ठेर लगा तूमा तोलत मैं दॉलता जिस upside projekt प्यार मेरा पति मुमसे चीन लिया ay ऑफ्यदा हिलया खुद अपनाती नहीं और वोलती चीन लिया चीन लिया धी ही जब शोपड़ी मता तब और abd ah चला गया हूं फिर भी तुझे लेने आओ इमा चलना मैं तेरी दॉलक पर थुकती हूं नफरत करती हूं तुससे चला जाए आसे मा मैं तेरे पाउं पढ़ता हूं तेरे आगे हाथ जोडता हूं तेरे सामने भीक मांता हूं मा मेरे साथ चल नहीं मैं तेरे साथ कभी नहीं ज तुझे लोगों की पड़ी है कि इश्जत की पड़ी हाँ कि बेटे की लिए कुछ देए कि गाल ल्वाव मा वह कर बच्चन में बाप मागा दो पूली जा तेरा भाप मर गया ओ है रोती मागी तो सथसा पेट में गोली बिली और आज मा बोल रही कि बेटा झाभी माँ अपनिया थूड़के यह थेखे मरने वाले काम उड़कर वापिस आते मैं मैं कभी वापिस नियाँगा मा मैंने तेय कर लिया जा मगर मा, मा मैं भर्सों से भूका हूँ, बहुत तर्चा हो तेरे हाथों की बनाई हुई एक रोटी के लिए, हाथ जाने से पहले, जाने से पहले आखरी बार अपने हाथों की बनाई हुई एक रोटी तो खिला दे मा, रोटी की तो दूर, मैं तो तुझे वो अधिकार भी नह आप देता है चला जाए यह से चला जाओ जाओ कभी वापस नहीं होगा ठीक है कभी वापस नहीं होगा जा गहाँ मैं क्या अरे कमीनिस मुझदा मा करने लिखते हैं कोई नाटक मंद लिये क्या मा बेटे के जगड़ा का तमशा दिख्राओ सबके मुंडिक कटको फरसे चेन छोटा गड़ानुगा बारो चालो अब भी वक्त है मा सोचले मैंगर एक बात और सुनले मा हर एंसान पहले किसी ना किसी का बेटा होता है डॉन बाद में बनता है क्या रहाओ क्या रहाओ चलो रहाओ ले बाई डॉक्टर डैन भी सिक रहें ये साड़े तीन रुपए की ब्लाग में भी नहीं मिलेगी है और मोगंबो तेरी चठी अच्छी तरह से राका शाका डैंग मोगंबो सबकी जरूरत ने तो पूरी कर दी अब इस गब्बर की भी मांग पूरी कर दे रहें मुंगेरी गब्बर सिंग तो नहीं ना अरे शोले वाला नहीं चोले वाला गब्बर सिंग जोले वाला जीरो जीरो सेवन ये नंबर छोले वाले को कैसे मिला ये तो जेम्स बॉन का नंबर है इसका मतलब ये हुआ कि उस बेवकूफ जेलर ने बगार मुझ से पूछे तुमको ये नंबर देने की हिम्मत की वो एक नंबर का ना लाएक है जो रहें निकमा पाजी है उलुदा क certaines ये कि अध़ का अधे ये घर का अधे तुमझे शिश्याजी को धोका तुलिभ बनें धुर्मत अरे कीसी से कोई संबन नहीं बाल अभरब्रमच आई हो तो ठीक है वोन क्या चाहिए तेरे को एक रसी रसी नाले से काम चलेगा चलेगा ने दोड़ेगा अच्छ तो पिर ठीक अभी निकालता हूँ अच्छ पिर रूपए अच्छ जल्दी जल्दी अच्छ वाइब दूगा चाहिए अच्छ अच्छ वाइब आ पताता हूँ कर दो इसके कपड़े वाइब अचाहिए अच्छ चरगार घजव हो गया शरकार घजब हो गया चल्कार फंद श्राब का अधालना आजाद कर दिया उससे क्या होगा कमार करते हैं शरकार शेर पिंद्रेश आजाद हो गया और आप करें उससे क्या होगा बड़ा मुछोड़ी बाद शरकार वह हम सब को कच्चा चापा जाएगा अरे बच्चे बुढ़े शेर के दांत इतने मजबूत नहीं होते हुआ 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 है हुआ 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 है यह पर नगे ईद्री में आपक लगात वें अधर आप मेरे साथ चलिए ज़िए लुए लोक्ते आपके अधिने हिए मैं नहीं बार में बताती दूँ मैं समझ में नहीं आया आखर तुम हो कौन मेरी जयान के जगा तुमने अपनी जयान खत्रे में क्यों डाली मुझे पहचाना नहीं मैंने नहीं पहचाना कौन हो तुम मैं आपके वही छोटी सी गुरिया हूँ याद आया याद आगया याद आगया तुम वही छोटी सी बोहनी हो ना हाँ लेकिन अप छोटी नहीं बड़ी हो गई हो बड़ी तो हो गई हो लेकिन बेटे तुम जानती तो होगी कि तुम्हारे पिता के खून का इल्जाम मुझ पर लगाया गया था वो इल्जाम छुटा था इंदरजीत की बातों से मेरे भी दिलों दिमाग पर शक्का कोरा चा गया था मगर अब वो दूर होगया है सच्चा ही आपके रहाई से पहले ही मुझे मालम हो चुकी थी आपको कुसुरवार समझने का जो अपराद मैंने किया है उसके लिए मुझे माफ कर दीजी हमारी जिल्दी गुडिया हम से इमाफी माफी माग रही है मेरी तुम नहीं जानती कि कितने कश्ट उठा है अपने कितनी लंबी सजा काटी जबकि अपराधी इंद्रजीत था सुनुदीदी के भी जान उसने इस ले ली कि कहीं उसके जुर्म का राज फाश न हो जाए अब वो बुरी तर से मेरे पीछे पड़ा हुआ है आदमी लगा रख है उसे मेरी जान ले नहीं दूंगी मैं उसे गुम्नाम चिट्टियां लिखती रहती हूं जो अंकुष की तरह उसकी आत्मा को उसके जमीर को घाल करती रहती है और अगर इस दुन्या में इंसाफ है तो उसके गुना खुन बनकर उसके रोम रोम से फूट बढ़ेंगे खुन नहीं है उसके मैं अपनी तवाहिक के सारे निशान देखूगा तक कि यात रहें मुझको अब फिर जाओंगा संधिया से पहले तो वानी आंटी से मिलन होगा ना आंटी कहा है वो कहां चले गए थे आप हाँ अपनी बर्बादी का तमाशा अपनी आंखों से देखने गया था मेरी पींती है आपसे वागवान के लिए गुजरे हुए बातों को भूल चाहिए ना मुम्किन है यह एक बात एक शाण भी नहीं बुला सकता हूं मैं जानता हूं गयत से लेकर मेरी रहाई थक कि कितनी पीमत चुकानी बुड़ी है तुमें मैं जानता हूं मैं देख रहा हूं तुम्हारे के लिए में मंगल सूत नहीं है सुनो तुम्हारे के दामन को एक एक घर के नोश्ट लिया था ना मैं उसे नहीं चुनूगा हाँ मुझे अपनी सुनों की कसवा है जो तुम्हारी सोगंद है नहीं चुनूगा उसे ऐसे नकाओ सुजाता है ऐसे नकाओ सी तक के बिना तुराम की मूर्ती भी हकेड़ी हो जाती है तुम्हारे बखेश मैं तुझा ही रह जाओंगा और तनहाई में मेरी हिसास से बंद हो जाएगी हराम जादे जो हाथ मेरा काम अंजाम नहीं दे सकते मैं उन्हें काट या करता हूँ यह तो गुलाव है शरकार इसो तो कभी भी काट शकते हैं पहले इस खत को लिखने वाले का हाथ काट ये ये देखिए इसने खत भेजा आपके नाम तुम खूनी हो तुम कातिल हो तुम अश्गर हो शकर मैं नहीं इस खत में लिखा है लेकर याद रखना मेरे हिश्चे को तुम निकलने शकोगे मुझे शबूतों का इंतजार है तुमारी दुश्मन मोयनी इंदर बाबू बड़ा मोच छोटी बात जब एक तरफ कुआ हो और दूसरी तरफ खाई हो तो पहले खाईशे बशना चाहिए कोई से तो कभी भी रश्ची पकड़ कर भा निकल आएंगे लेकिन खाईशे क्यां पकड़ कर भान निकलेंगे क्या मतलब मतलब ये कि ब्रमदद को भूल जा और पहले मोयनी से नेप celui करंद क्या एक पड़े लूगी लेकिन मोयनी की जहेशियत क्रोरों से भी ज्यादा है उससे हरब करने के लिए उसका मनना बहुत जुरूरी है बढ़ा मुझ छोडी बात समझ गे मेरी घात जटा उस दिन तुम डॉन विजय का जिकर कर रहे थे ना जो सुपारी लेता बोलो एंद्रजीत सेट क्या काम है वही काम जो तुम करते हो लेकिन ताजब इस बात का है कि एक ही शहर में रहकर हम दोनों आपस में मिले क्यों नहीं वजा यह सेट कि तुम हो वाइट के आदमी और मैं हुआ अंडरवाइट का आदमी और फिर मिलने के जला कोई वज़ा भी दोना चाहिए लेकिन आज वज़े मेरे पास है बोलो का मिलते हैं डॉन किसी से नहीं मिलता लोग उससे आकर मिलते हैं मेरी आदत भी कुछ ऐसी ही है वा लगता है तुम्हारा मेरा कोई पुरा टालो ना तो सिर्फ मैन रहे जाता है और मैन का वाइफ होता है उसका बच्चा होता है और तुम्हारा क्या कोई नहीं है क्या मैंने कामियाबी के सिवा जिंदगी में किसी को स्विकार नहीं किया अपना केस उल्टा है तुमने अपनों को स्विकार नहीं किया और मुझे अ मुझे काटा है जो मुझे खाटक रहा है उसे निकालना है समझ गया समझ गए तो कीमत बोलो पाश लाख और वभी अडवान सा मुझे मंजूर है यह ले शुपारी काम पूरा हो जाना चाहिए वरना बड़ा मुझ छोटी बात शरकार तेरे नाम की शुपारी मुझे दे दें हमझे खाटाओँ कर चाहिए भाने यह लुपारी मुझे परिखाँ करेंशी सुपारी मुझे भाप लुझे वजगरण गशक वर को नेता है । कर वादा है यह जड़ने लूब पाटाटे लुझे अजएवारा है अजए टेसित अपर जाश्ए हाई फर जाएए पाटै कि अधर कि इस हाथ हो जब आप यहां किसे अधर आपके दिए हैं यहां कि अधर के शुच्छ पर दोड़ा अगया था गिर पड़ी थे तुम ने उठा के लिए आप यह अपन पर आपका दूसरा है चोड़ो सब यह डॉक्टर ने दवाद दी है पीलो इसे मैं निकलता हूं नहीं तो मुसीबत हो जाएगी कौन सी ऐसी मुसीबत है जो तुमारी जिंदगी से भी बढ़के है अगर यह बैग अपने अभी टाइम पर नहीं पहुचाना तो वह जल्लाद अपन का शामद बुलाडा लेगा कौन किसकी बात करते हो कौन से जल्लाद अपन ने आपको जैल में बताया दाना कि अपन का कनेक्शन एक ऐसा ग्रूप के सरदार के साथ है जिसका ताम है सुपारी लेना यह बैग में भी किसी के नाम का सुपारी है इस बैग में किसी के नाम का सुपारी है अन्हारे साहब यह पान में खाने वाला खुपारी नहीं है यह ज़ार लेने वाला सुपारीएं मतलब कि पैसा लेके किसी का खुम करने का स१ा अ के मौत कॉछ आग्रीमेंट जो क्यों पन का तो समाझ लो कि उपन का नाम का सुपारी निकार ले लेगा अजय साब चलता है टोनी कुछी नी बस चला आ रहा है सालालाड साब का बच्चा टाइम दीगा इसको टाइम टाइम का मत पुछो बस मालका पुछो मालका ये फैक्टरी वाला सेट का पांच लाग रुपिया फाइब लाइब रुपीज और जिसका नाम को सुपारी है उसका भी फोटो इसी में इस बुट्डे के नाम की सुपारी है जरा इसका अता पता तो बता ओ मैं गॉट्ड ये तो अपन के दख साब का फोटो है अपन के तु जानता इसको अच्छी तरह से बहुत ग्रेट मैं है बॉस अपन के साथ जेल में था वहाँ पर अपन का लाइट भी सेफ कैसने क्या होगा फिर बॉस एक बात बोलू सॵपारी वापस कर दो गदर के इसी का दूज घ्यार क्या आई कर दोना है ओ positivelyधेर को मालूं करों अरे सलाग गयां का सोल तोड़ने का सजा मलो में क्या परसे आवासो तंब्या लेक्स को माल अरे तोनी पिजाओ के राश्टाब है तो तुम इदर में तुम जाओ यू को यू को यू बोट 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 इजराद में आज कुआ प्यासे के पास यह तुम्हारी तस्वीर ना दड़ी में जर ताइट राइट तुम्हें न ढूनना पुड़ा इसलिए मैं खुदी आ गया मेरे नाम्थ क्योन हो क्या उतक्या सपारी है तुम्हारे पास मेरे पास तुम्हारे नाम की सुपारी और मैं चुम्हारे जिस्ट नहीं चोड़ूंगा तुमने ड्ली पाने के हिम्मत क्या हुआसे डर नहीं लगता क्या ना मौूट का डर यू ही नहीं है कि सिंदगी और मौॉट वैसे इंसान के हाथ पर नहीं है हो ऑब अनना है तुम तो इंसान भी नहीं हो दर मेरी जान कारी लिए बताओके कि मैं इंसान नहीं तो फिर क्या हूँ एक वह कि जानवर हो तूं मैं वह एंसान नहीं है एक वह बिद्र दीन के नाम से पूरा शान करता है उसे यह मेजर करता तुम्हारे गर्व कुन को हमेशे के लिए ठंडा कर सकती है शाय तुम नहीं जानते जिस तरह मेरे नाम की सुपारी तुम्हारे पास है उसी तरह तुम्हारे नाम की सुपारी मेरे पास है I wanna get The this को मसे मज़ा आ गया है जाइर का इतना बड़ा ड़ांट इसका इतना बड़ा नाम है उसके नाम की सुपारी दीने वाला यह कौन पैदा हो गया सुपारी लेने वाला हूं है और सुपारी देने वाली एक और जिसको तुम अच्छी तरह जानते हो इसलिए कुस ने अपनी कोक से तुमको जनम दिया है वह है तुमारी मां एम पॉसिबल मैं लफणगा हो आवारा हो हाँ वो मैंने काम से नफरत करती है मगर मेरे दिल के अंदर की जॉला मुखी को वह अच्छी तरह से जानती जो बच्पन से मेरे सीरे के अंदर खौल रहा है वो मेरे नाम की सुपारी किसी को नहीं दे सकती ना मुमकिन पहले माने भी यही सूचा माशन ए सकती है जो अपनी लात की भ़लाई चाहने के बजाए उसकी अर्टी देखनी की दमना रखती हो लिकिन तुम को देखने के बाद और तुम्हारी गिनावनी हरकतों को तुम्हारा घमन देखने के बारत मैं समझ गया क्या समझे खाक समझे कुछ नहीं समझे तुम चिलाओ मत और यह भी मत भूलों के इस वक्त हम दोनों मौत के सौदागर है सिर्फ रख कितना है कि मेरी मौत के बदले में तुम्हें मिलें पांच लाक रुपए और तुम्हारी सिंदगी के बदले में मुझे मिलेगा एहसानों का वो बूज जिसका करस भी मुझे चुकाना है तो मा के एहसानों को बेटे की लास से चुकाने का इरादा लेकर आयो यहां ऐसे भी होता है कभी ऐसे भी होता है कि जिन्दगी की कीमत मौत और मौत की कीमत सिन्दगी से चुकानी पूलती है देखना ये है कि वक्त के पन्नी पर किसका नाम रहता है और किसका नाम मिटता दम है तुम है और मुझे दमदार आदमी पसंदे मेजर बराबर की जंग होगी एक अनोखी जंग और मेरा वादा है तुमसे कि तुम्हारे और मेरे बीच दूसरा कोई नहीं आएगा आमरसद इस खुफिया तैखाने के दिवार पर लगे उस अलारम की तरफ देखो मेजर वाँ उपर कुछ देर के बाद यह अलारम बजेगा और इसके बचते ही यहाँ पर पड़े सामान की ठेर में हम अपनी अपनी जगा चुन लेंगे और इसके बंद होते ही हम दोनों की जंग शुरू हो जाएगी मेजर हम दोनों की रिबॉलर में छे छे गोलिया है किस गोली पर किस की मौत लिखी है इस बात का फैसला भी हो जाएगा किसी बंद हो जो जाएगा किस पर एंद हो जाएगा किस पर दो जाएगा कर दो खूँ प्रामादाद ये मेरा पाला वार! क्ली में व्हार्न पर भीटूदितक्षार्व। मोग ο्हार्न व्हार्न बाजर। ‹इल्वे, व्हार्न फ्थान, ताल्रFlow कोदी्ट्थास! मर गया क्या अरे जिन्दा है तो बाहर निकल और अगर सीने पर गोली चलाने का जिग्र नहीं तो ले तेरी तरफ पीट करके ख़ड़ाओं चला गोली अरे चलाना अरे चलाना प्रामतद गुट शॉट मगर कैसी अकल है तुम्हारी पाच गोलिया हंडे और मट के फोड़ने में लगा दी क्या बात है बापू अब सर्फ एक गोली है तुम्हारे पास एक गोली घब्राव नहीं विजये अब उसे एक गोली से भी तुम्हें खत्रा नहीं रहेगा अब फैसला तुम्हारे हाथों मैं बहादरों की मौत मरना चाहते हो या बुजदिलों की तरह सोच लो डान की रिवालवर की आखरी गोली कहीं काईरो की मौत ना दे दे तुम्हें तुम्हारे रिवालवर की गोली तुम्हारा कोई हत्यार मेरा कुछ नहीं बिगा सकता मेरे पास जो ढाल है डान वो तुम्हारा हर वार सह सकती है हाँ हाँ तो फिर छुपते क्यों हो बाहर आओ जरा मैं भी तो देखू उस ढाल को जिस पर तुम्हें इतना घमंड है बाहरा जबत कर प्रवदत बाहर प्रवदत यह तुम्हारे हातों ने परचानो कहां से ला यह ये तुम्हारे माँ के हातों से बनी वही जुआर की रोटी है जिसे खिला खिला कर उसने बच्छपन में तुम्हें पाला यही वो रोटी है जिसका एक टुकड़ा मांगने पर कुबा ने तुम्हेरे पेट में गुली मार दी थी और तुम उसे हैरत से देखते रह गयो तुम याद होगा पेट के इसी एंधन के लिए तुमने इंसानियत का रास्ता छोड़ा और दरिंदगी का रास्ता अख्तियार किया यही रोटी बारहाद तुम्हारे सामने आई और आती रहेगी लेकिन अपने मां के हाथों की बनी हुई रोटी वो खाने का सहुभा किया यहीं पिर तुम्हें कभी नसीब हुआ और न कभी हुँआ मिरी मं परेट के रीडंगी है वो मेरी माँ है उसका प्रिटा हुम्हां जब जाओं घर जाकर अपने मा की हाथों की पनीवी रोटी खायकर कर्ण दिए है उस मणने तुमको इस द तुमको तुमको तुम चौकट पर कदम मत रखना हो, वहाँ से तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा, हाँ, एक डॉन की हैसियत से तुम लोगों की जानी ले सकते हो, लेकिन एक बेटी की हैसियत से, अपनी माँ की चिता को आग दिखाने का अधिकार भी तोहारे पास नहीं है, माँ के चस्पाद को बीच में लाकर मेरी हिम्मत तोड़ने की कोशिश कर रहा हो तुम, मकर वो तूटे की नहीं, हाज, हाज मेरी गोली तुम्हारे सीने के पार होकर रहेगी, तो चलाओ गोली, चलाओ गोली वजये, मैं सिर्फ एक जवार की रूटी लिये तुम्हार सामने ख़डा हूँ, चलाओ गोली, कायर, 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 काय ले चला गोली प्रमदत अंकल पर बोहिनी पर मुझ पर एक एक नाम की क्यों आज हम सब के नाम की सुपारी पूरी कर दे ले आज तेरे इन खुनी हात में से तेरे माँ का खुन भी भैजाने दे इस से तेरे मन के अंदर के जागवर को हमेशा के लिए शांती मिल जाएगी आज तुम्हें वादा करना होगा कि अपने मा के आशिरवाद और उसके सचे प्यार को ठुकरा कर बाप की दुनिया में फिर वापस नहीं जाओगे वरना तुम्हें अपनी मा के आचल की च्छाओं कभी वापस नहीं मिलेगी मान जाओ विजय यह तुम्हारी मुक्ति का आखरी मौका है तु तो मेरी अर्थी देखना चाहती थी ना मा की बद्वाह आउलाद को कभी नहीं लगती क्योंकि वो दिल से नहीं निकलती और फिर तेरा इंतजार तुम है मरने के बाद नी करती मेरे बचे मरने के बाद नी करती मा तुम क्या दोगे इस प्यार के बदले अपनी मा को वादा करो कि इस दौलत का मान रखोगे प्यार के इस सुरज को कभी ग्रहनी लगने दोगे अगर तुम मेरा साथ दोगी तो मैं अपनी नहीं जिंदगी और इस अन्मोल प्यार पर कभी कोई आज नहीं आने दूगा जी हां जी हां ठीक है ओके ओ विजय डॉड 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 वेलकम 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 टेलेफोन के परीचे के बाद पहली बार आमने सामने हैं कहिए क्या पसंद करेंगे बिलहाल चंद बाते पहले ये रकम सबाली है मगर रकम वापस क्यों इसलिए कि जिन बीजों से खुन खराबे की फसाल उकती हो उन्हें मैंने अपनी आत्मा की जमीन में बोना बंद कर दिया है ये तुम्हारे गैंग का फैसला है या नाई ये विजय का फैसला है मगर ये तो उसूलों के खिलाब बात है सुपारे एक बार लेने के बाद वापस नहीं किजा सकती उसूल उसूल मैंने अपनी सौलियतों के लिए बना है उसूलों के लिए मैं नहीं बना और अगर उसूल इंसानियत का कातिल बन जाए तो ऐसे उसलों को तोड़ दिना ही बैतर है उसूल इंसानियत ये सब लव्ज तुम्हारे जिंदगी की सरहत में कैसे दाखिल हो गए घर छोड़कर मंदिर में रहते हो मिश्टर इंदरजीद कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनके आने से चूने और मिट्टी के मकान मंदिर बन जाते हैं और ऐसा ही एक इंसान मेरे घर में भी आया है जरा मैं भी तुनाम सुनू ब्रमदत तो ये हमारे ससुर सहाब की साजिश है नाइन नाइन ये साजिश तो कुद्रत की है जिसने एक ही घर में एक ही छट के नीचे उन सब को इखटा कर दिया जो तुम्हारे जुन के शिकार है मगर उन घरवालों से तुम्हारा के तालूख है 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 बहुत गहरा तालूख है जिस लड़की की सुपारी तुमने मुझे दी थी मैं उसे मंगल सुत्र देना चाहता हूँ मैं उससे शादी करना चाहता हूँ अरे सेट इंदरजीद तालूख तो जितना उन घरवालों से है उतना ही तुमसे भी है क्या क्या मतलब यही के कमीने पन और जलालत में तुम मेरे भी बाप हो शायद तुम भूल गए कि अगर मैं किसी के लिए तुम्हें खरीच सकता हूँ तो तुम्हारे लिए किसी दूसरे को भी खरीच सकता हूँ समझे एक चुनोती मेरी भी सुन्दो सेट अगर मोहिनी पर या उस घर में रहने वाले किसी भी इज़ददार इंसान के जिंदी की पर कोई आ चाही तो खोपड़ी पर आग लगाकर बीड़ी की तरह पी जाओगा दो सुट्टा मारूंगा एश्ट्रे में राख बनकर पड़े होगे तो बारी लेकर वापस करना कहन के उसूलों के खिलाफ है तुम्हारे लीडर विजय ने गत्तारी की है और मैं पूछता हूं इस घत्तारी की सजा क्या है मौद तुम खामोश क्यों हो टोनी क्या तुम गैंग के उसूलों के खिलाफ हो अपन गैंग के उसूलों के खिलाफ नहीं मगर जब तक गैंग लिडर नहीं चुना जाता कोई भी order कोई भी सुपारी नहीं लिजा सकती अधूरी सुपारी अब तुम पूरी करोगे मोहिनी का कतल और विजे को मौत की सजा भी तुम दोगे टोनी डाउन टोनी नहीं यह मैं नहीं कर सकता क्यों क्यों नहीं कर सकते इसलिए कि तुम्हें विजे से मोहिनी से और ब्रह् ब्रमधत की तस्वीर रखती और ये भी सच है कि विजय और ब्रमधत को मिलाने में तुम्हारा ही हाथ है नहीं, ये जूट है बकवास है, अपन ने ऐसा कुछ नहीं किया तो मैं अपने कहला है जौत हुआ है, जूट है। जूटी बात साव कुछ बड़ाम चोटी बात हा साल कंई? क्या रॉन्यट रॉन्यट कुसी शाले की एइसा शालली मिला 잡ग्या। मेरे डर्लिंग, तै 허리다들 मेरी बढ़िया बड़े दिलदाऊ है मेरे शाले एक बात Xin Good jour, तुर रोपया लाया कहाशे अलमारी थे कौन शी अलमारी थे जो कमरे में रखी है कौन शी कमरे में रखी है जो घर में है अरे किश के घर में रखी है आपके घर में क्या मतलब यह कि भांजो ने चुराया और मामा ने उलाया मतलब कि मेरा ही जूता मेरे शर्पे लगाया इस वाग मुझा union करना। वोबयों सबसके यो घराण से अफेय्ट, अट bleeding, रहाण , अफेया पापा किस पापा किस पापा किस पापा किस पापा किस अपनी परचाई से भाग कर आ गए जटा शंकर अब खड़े हो अपने गुनाहों के साये में हाप शची आप यहां हाँ मुझे मौनी का नाज गाना स्वां था वह स्वांग तुझे खेच कर लाया है तेरी माउध की चोकट पर पॉकट पॉकट मोध की चोकट पर मेरा कसूर क्या है शची तुने मुझ से घदार इंदजीत के हर जुर्म में तु बराबर का हिस्सधार रहा है और जो सदा उस राक्षास को मिलेगी वही सदा तुझको भी मुगतनी होगी शर्जी मैं बहुत घड़े ठाइप का आदमी हूँ देखे ना मैं अपना माता आपके पेरों पर टेक रहा हूँ मुझे माफ कर दीजिए रहा है रहा है जटा शंकर तेरे बचने का सिर्फ एक ही रास्ता है जल्दी बताइए ऐसा कौशा रास्ता शर्जी तो ख़वर से सुन तुझे सरकारी गवाह बनना होगा और गवाह बनकर इंद चीते हर चुर्म का रासफाश करना होगा शर्जी बड़ा मुझे बात अगर मैं आईशा करूंगा तो वह राक्षज मुझे कुट्टे की तरह मार देगा और अगर ऐसा निरी करेगा तो तुझे इसी वक्त मैं ग जाल दीजिए आप जैसा बोलेंगे मैं वैसा ही करूंगा इसी में मेरी भलाई है शर्जी इससे पहले कि ये मेरे खिलाफ सबूतों का बम फोड़े इसका सर फोड़ दो ले जाओ से अरे ठेड़ो अरे ठेड़ो ना चमचो एक मुझे शरकार से बात करने दो मेरे एक छोटी सी बात छुल नीचे शरकार तुमारे कार नामों के शबूत मेरी चीता जला के भी भशम नहीं हो शकते हैं मुने मैं एशे कोने में चुपा रखा है कि मेरा कतल होते ही मेरे खून के छीटे हर पुलिस स्टेशन की दिवार पे बिखर जाएंगे सर इसे फैक्टरी की काल कोट्री में भेज दीजिए काल कोट्री का महाकाल इसके मुझे सब उगलवा लेगा ले तो उस प्रेमचंद और उसकी बेटी उसका इंतजार कर रहे हैं और एक बात मोहिनी को उठाकर यहां ले आओ उसका आशिक अपने आप चलाएगा साजुनों आज कर दिन बड़ा शुब दिन है मालूम हो कि ब्रमदत और सुजाता भावी की शादी की सालगीरा का दिन है ल साल की तरह इन दोनों का विवास संपन करेंगे लो भाई इनके गले में हार डालो बाभी तुम भी हार डालो तुमके मिंग्जामें सब्सक्राइब की शादी का समय होना चाहिए इंशालला वो दिन भी आएगा और वो शुबकारे भी पंडित मुश्ताक अली के शुब वो तो भी में वापिस नहीं कर सकता है जैकि मेरी किताब चपवाने के लिए जो तुम्हें अपना मंगल सूत्र बेच दिया था कि उसकी जगह में यह मंगल सूत्र लाएगा मुबारक हो मुबारक हो अजय अजय आएगा था ज़िए अजय आएगा इसा नहीं होने दूगा इंपकरो सुझादा तुम्हें चोड़कर नहीं जा सकते सुन रही हो ना जब रही हो सुझादा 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 आप दो हमेशा चिलाते हैं कभी नहीं चिलाएगा मैं तुमसे वायदा करता हूं कभी नहीं चिलाओंगा लेकिन मुझे छोड़के मत जाना से कबेंटी चलीगई दोस्त चला गया लेक्न हम दोनों तो है न है मं दोनों साथ और लेकिन तुम्हारी अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मैं इन हतियारों के खून की नदी बाहर हुआँगा तुम्हारी कसम नहीं, आपको मेरी कसम, आपके पवित्रहाद, दुष्मन के खुन से कभी नहीं रहंगेंगे, मैं ऐसा कभी नहीं होने दूगी, कभी नहीं, कभी नहीं सुझाता सुझाता सझाता सुझाता अंदर जाओ इंदर बाबु तुम्हारा इंतशार कर रहे है नहीं मैं नहीं जाओगी हरगे नहीं जाओगी जotherapy नहीं जाओगी अंदर जाओ बरना बरना क्या वरना ये शिकारी कुत्ते तुम्हें जबाड डालेंगे छड़ दो इने बचाँ बचाँ लाए गई लाए भाए लाए राए जयुख आपाइ… आद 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 कॉन अदम मैं वही हूँ ůह लेकिन आज तुम्हारी जिन्दगी और दोनुँ मेरे हाथ वेर । डियूों मेरे जान इनने आद तुम्हारे यह हूं और अपने जुर्म का फंदा ब्रमधत अंकल के गले में डाला तुम अपने आप तो इंसान कहते हो वहशी दरिंदे हो तुम अगर में वहशी दरिंदा हूँ तो तुम्हें मुझसे डरना चाहिए हाँ दरना होता है दर दर आजाना हम लगका देता है जैसे मैंने किया ठाई Dur 진짜 पर दोले है पर दो़ों अलोब दोले है पर दोले है चरलों आए बॉहाण जोलों आए इं तर सेट कि मैंने तुझे चेतावनी भी दी ती कि अगर तुने मोहिनी की तरफ आख उठा कर भी देखा तो मैं तुझे अंधा कर दूंगा उपर से छही छोटा करना लू में अंदर सेच्ट कि यूद कि अगर पच्चे एक लड़की के लिए अपनी आनवान पर पानी फेर दिया डॉन में अमें एक्स डॉन में तुम कर सकते हो तुम और तुम तुम मैं भी नहीं कर सकता मैरे आखें नोच कर तुम तुम जंधा नहीं कर सके मगर मैं जरूर तुमारी आखो में आखों में काटे भरूंगा ये सर्थ नहीं, मत करो इतना चांस प्लीज मेरे विजय को छोड़ दो, मुझे तुम्हारे हर शर्त मन्जूर है गूड मौईनी, इस फिकारी से रहम की फीक मंगने की कोई जरूत नहीं नहीं, तुम्हारे जान की बदले में मुझे इनकी हर शर्त मन्जूर है क्या कहा, बदले में? यू मीन इन रिटर्ण, आए लाइक डाट बिजनस की बात, मुझे हमेशा पसंद है बदले में मुझे चाहिए तुम और तुम्हारी दौलत बोलो, मन्जूर है? मुझे मिन्जूर है क्या बख रही हो, मुईनी? यह बख नहीं रही है, वक्त की नजाकत को समझ रही है लो, देस्तखत कर दो मुईनी मुईनी गुड कोई शाला हिला लाए यह क्या करता है? काल कोट्री से बाहर कैसे निकलाया तु? लाक्षष्य कोको डिबले में कैसे बन कर सकता है? मैं लाक्षष हू, लाक्षष. तुम्हारे इनाज मेंने मुझा अगवाकागा मेरे काफी चूना शफय देकी है मेरे घर का कोना-कोना चान मारा मगर तुमारे काले कर्टूतों के शबूतों का चिस्था किसी को नहीं मिला मगर शरकार किसी का ध्यान इस कुबर पे नहीं गया अशली ढाल तो ये कुबर ही है ट्रमकार चिडिका एकार ये कुबर नहीं है शरकार तुमारे जमीर का धैला है जिसके अंदर तुम्हारा हर टेप, हर तश्वीर, हर कागत चीख चीख कर तुम्हारे पापों की कता शुना रहा है शरकार अगर ये थैला मैं पूलिश के हवाले कर दूँ तो तुम्हारी गर्दन में एक साथ कई फांशी के फंदे पड़ सकते हैं है मगर नहीं शरकार क्या है कि तुम्हारे साथ रहते रहते मैंने भी कुछ बिजनेश के हाथ कंड़े शीख लिए जिस तरह मोईली के लिए तुम कानूनी कागज लेकर आये हो उसी तरह मैं भी तुम्हारे लिए कानूनी कागज लेकर आया हूँ दस्ट्रकत करो मेरे पाश काखर है और तेरे पाश कलम जल्दी से साहिन कर करता हूं आए आए ISO कर दो कर दो कर दो कर दो कि अब जमीन से उठ्ष मकिंदर जीत तेरी दरिंदगी का हत्यार तेरे हातों से गिर चुगा है वह हत्यार तेरी अपनी माथ का कारण बनेगा आज मैं सुबूत के इस हत्यार से तेरे शरीर और तेरी आत्मों दोनों से बद्द लोगा यजए युऑ उख आज़ और दिजऑ झानाचा झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अहूहाँ कर दो कर दिए कर दो कर दो झाल झाल अंदर जीत, तुने हमेशा दूसनों के जिन्दगी में कांटे बिचाए आज तुझको भी इन कांटों के से खुजर रहा हो गया चाल! चाल! झाल! आज बापटों के सकते बापको जाए जो जो आए जो तुझक के सिस्ट्स ठाए झाल! जो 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 आए झाल! झाल! इसे गोर से देखो पहचानो इसे ये तुम्हारा ही दिया हुआ चेक है जिस पर मैंने मौत लिगती थी तुम्हारी मौत और आज इस चेक को कैश करवाने का वक्त आ गया है वो भी तुम्हारे अपने खुन से मेरा तेरा खुन यह मेरी प्रतिज्याती जो आज पूरी होगी यह बेटे मेरा बेटा रिष्टे की दिवारे तो तुम बड़सों पहले गिरा चुका है विजे बेटे आज मैं तुझे अपने सुहाद की सुपारी देती हूं कर दे इस चक को कैश जा पेटे जा पूर्ण के रिष्टे से कोई बाप नहीं होता बाप होता है वो जो अपनी आउलाद को पौदे की तरह अपना खुन दे दे कर सीचता है मगर तु पाप नहीं तु चलाद है चलाद आप मगर भाओ मगरे चलाद मगरे टु अनाव अबंध झाल झाल हरा झाल भी जाजानी आदे नियुकिता अपर्थ मासूम बच्ची ने तुम्हेरा जो तुमने उस बेगुना की जान ली क्या बढ़ा तुम्हेरा और का बढ़ा था है युद्धार मेरे जुईरी दोस्त प्रेम के खतल का जूता ल्जाम लगाकर तुमने बारा साल तक बजे जील के सलाखों के पीछे बंद कर रहा हूँ जब के गातिल तुम थे मुझे माफ करतों मैं बहुत जलील इंसान हूँ दूर्ट कमीने मूर्खो तुम जो इतनी देर पक्वास करते रहे ये दुनिया मकारी और वरेब पर ही चलती है तुम जानते हूं कि भरेब देकर मैंने तुमयारी तौलत तुम से झील ली है और एक इजशतडार से बे इजशत बना दिया है तुम्हें और आज एक भरेबी के हाथ हो तुम्हारी मौT होगी ब्रहम नत्थ तुम्हारी मौT तुम्हारा वो रिवॉल्वर खाली है वो लिया है इस रिवॉल्वर में है अब उपर जाओ उपर जाओ इंदजीत याद है पहली बार जब तुम्हेरे घर आए थे तुमने कहा था कि उचाईया ही तुहारा नियम है तुम्हें आदमी तुम्हें जो कहा था वो करके दिखाया बेगुनाय आदमियों की लाशों पर से ख़़म रख रखके जिन्दगी में तरक्ती हासिल किये तुने उपर जाओ अपने ट्रेड मार्क की वो आखे देख वो स्पाइडल वो मकावा उसकी चबकती हुई हांखे देख इंडरजीत और यह ठेहरे हुए हाथ यह तुझ से लिपोटने के लिए बेताब है अब जाओ पुल जाओ पुलल्डियों की तरस थाथ उठाइंदर जीत उठाओ चूले आस्मान पूरक नामुमकिन नामुमकिन आस्मान उपर कभी किसी को जगा नहीं देता नहीं देगा हर रूची जाने वाली चीज को पड़क देता है ये बेरहम पड़क देगा तुझे भी नीशे पत्रीली जमीन की छाती पर मिटा देगा तिरा नाम और निशान विजय में अपने आप को कानून के हवाले कर दिया अडालत ने उसके हालात और उम्र को मद्दे नजर रखते हुए उसे दो साल कैद की सजा दी झालो